ब्रायन ट्रेसी शायद दुनिया के बेस्ट मोटिवेशनल स्पीकर्स में से एक है। और एक बार उन्होंने एक बात कही थी कि सारे सफल लोग बहुत बड़े ड्रीमर्स होते हैं। वो इस बात के सपने देखते हैं कि भविष्य क्या हो सकता है, आइडियल, आदर्श हर तरीके से, और फिर वो हर रोज काम करते हैं अपने उस विचार के लिए, अपने उस सपने के लिए, अपने उस गोल के लिए। अगर इंग्लिश में कहूं, all successful people are big dreamers. They imagine what their future could be, ideal in every respect, and then they work every day towards their distant vision, that goal or purpose. सही मायने में विदेश की पढ़ाई की एक ऐसा मौका जो बच्चे लेते हैं विदेश में पढ़ने का, वो बहुत सारे लोगों के लिए एक सपने जैसा ही तो होता है। और वो जीवन के लिए उनके बहुत सारे अपॉर्चुनिटीज, अवसर खोल देता है, चाहे वो एक बेहतर ज़िंदगी हो या करियर में सफलता हो। वो इंटरनेशनल एजुकेशन एक तरीके से उस बच्चे के लिए नींव रख देता है। और ये बात बिल्कुल सही है, it's not a joy ride, expensive process है, बिल्कुल है, और साथ ही साथ ज़बरदस्त प्लानिंग चाहिए उसको। तो आज मैं आप लोगों को नौ स्टेप्स बताऊंगा, नौ कदम, और इस रूप में मैं आपको एक टेम्पलेट दूंगा। तो जो बच्चे विदेश जाके पढ़ना चाहते हैं तो वो ये नौ स्टेप्स की जो टेम्पलेट है ये उनके बहुत काम आएगी। और अगर आप इसको नोट डाउन करना चाहते हैं तो पेन एंड पेपर ले आइए, वरना आपके पास इस वीडियो को सेव करने का ऑप्शन तो है ही है। और मैं चाहूँगा भी आप सेव करिए, इस पे कैसा ये वीडियो लगा आपको ये हमारे साथ शेयर करिए, कमेंट में लिख के बताइए। हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं और इस तरह की इन्फॉर्मेशन लेने के लिए, और जो है अपने दोस्तों को भी बताएं। बी आर ब्रांड एम्बेसडर्स। तो मैं किस हक से ये बात आपको कहता हूँ, बिकॉज थोड़ा सा मेरे बारे में भी जान लीजिए कि I am Kapeel Gupta, I am a study abroad expert who is on a mission to coach and mentor 100,000 high school students to realize their dream of studying in the best universities of the world and build happy careers. और जैसा कि मैंने कहा कि मैं आज आपको 9 स्टेप्स की एक टेम्पलेट दूंगा, तो अगर आप तैयार हैं उनको नोट डाउन करने के लिए तो चलिए शुरू करते हैं। पहली स्टेप कि आपको अपना वाई समझ आना चाहिए कि आप विदेश में जाके पढ़ना क्यों चाहते, क्यों जाना चाहते। अब सबके अपने अपने कारण हो सकते हैं, ये एक ऐसा, और ऐसा भी नहीं है कि कोई एक ही कारण हो सकता है, multiple reasons can be there. जब सबके अपने अपने रीजंस होंगे तो मल्टीपल भी हो सकते हैं। और कोई कहेगा अच्छी एजुकेशन, नए कल्चर के बारे में जानने के लिए किसी को घूमना बहुत पसंद होगा, किसी को एक ग्लोबल माइंडसेट पसंद है, या जो अपने फ्यूचर एम्प्लॉयमेंट प्रॉस्पेक्ट्स को अच्छा करना चाहता है। और बहुत से लोग कहेंगे कि इससे हमें एक ब्रॉडर अंडरस्टैंडिंग मिलेगी दुनिया की, और बात सही भी है। वो एक ऐसा अनुभव है जो कहते हैं ना, घर में रह के नहीं मिल सकता, बाहर जाके ही आप इन चीज़ों को जानेंगे और समझेंगे। और सबके अपने अपने अनुभव होते हैं, खट्टे मीठे अनुभव जो आगे चल के आपकी स्वीट मेमोरीज बन जाते हैं। देन स्टेप 2 कि मैं दुनिया के कौन से देश में जाकर पढ़ूं। अब वाकई ये सवाल जो है, इसका जो जवाब है वो आसान नहीं है, क्योंकि ट्यूशन कॉस्ट यानी वहाँ पे कॉलेज की फ़ीस, वहाँ पे रहने का खर्चा, आने जाने का खर्चा, वहाँ पे क्या करियर प्रॉस्पेक्ट्स हैं, या फिर आपकी जो सेफ्टी है, वेलफेयर है, हर कोई अपने अपने तरीके से इन चीज़ों को जांचने की और नापने की कोशिश करता है। क्योंकि हमारे देश में तो हम कहेंगे भाई पेरेंट्स आर वेरी वरिड, उन्हें लगता है भाई बच्चा कैसे रह पाएगा। लेकिन कई बार क्या होता है कि बच्चे के अच्छे भविष्य के लिए माँ-बाप ये डिसीजन लेते हैं, और बच्चा भी ये सोचता है कि मैं जब एक अच्छा करियर बना लूँगा तो मैं अपने लिए, अपने परिवार के लिए जो है बेहतर काम कर पाऊँगा। तो ये एक मिला-जुला सबका एक तरह से डिसीजन होता है, एक फैमिली डिसीजन होता है। इसीलिए जब हम, जैसे मैंने पिछले वीडियोस में भी आप लोगों को बताया है कि मैं आप लोगों के जो भी डाउट्स हैं Study Abroad से रिलेटेड, उनके लिए 7:30 SATURDAY को मैं एक वेबिनार करता हूँ और जिसमें मैं सारे अपनी तरफ से कोशिश करता हूँ सारे डाउट्स दूर हो सकें, बट अपार्ट फ्रॉम दैट आप भी मेरे से उस समय सवाल पूछ के अपने स्पेसिफिक डाउट्स को दूर कर सकते हैं। और कैसे उस वेबिनार के लिए रजिस्टर करना है तो इस वीडियो के नीचे वो लिंक्स आपको दिए होंगे। इनफैक्ट हमारे सारे सोशल मीडिया लिंक्स वहाँ पर मौजूद रहते हैं, तो आप हमारे साथ किसी भी रूप में जुड़ सकते हैं। तो कहने का मतलब क्या ये है कि हर कोई चाहता है उसका ये एक्सपीरियंस बहुत अच्छा हो। कोई ऑस्ट्रेलिया जाना चाहता है तो कोई यूएसए जाना चाहता है, कोई यूके जाना चाहता है, कोई जर्मनी, कोई फ्रांस, तो सबका अपना अपना। लेकिन ये जानना, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, यूनिवर्सिटी रैंकिंग्स देखी जाए, ठीक है ना। तो अब स्टेप 3 में ये हुआ कि शुरुआत कैसे करें, ठीक है, कि भाई ये तो एक तरह से सवाल है, हाँ हमने ये डिसाइड कर लिया हमें जाना है, हमें एक बेटर लाइफ चाहिए। हम ये भी जान रहे हैं कि कंट्री डिसाइड करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि मल्टीपल फैक्टर्स उसके अंदर इन्वॉल्व हैं, बट देन शुरुआत कहाँ से करें। तो हम कहते हैं कि एक बार जब आपने अपना मन बना लिया और जब तो सबसे पहले आपको ये डिसाइड करना चाहिए कि आपका जो प्रोग्राम ऑफ स्टडी है वो क्या है, कौन सी डिग्री, कौन सी पढ़ाई आप करने के लिए जाना चाहते हैं। अब ऑब्वियसली वो डिग्री बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ दे रही होंगी, लेकिन कई बार ऐसा होता है उनके करिकुलम भी डिफरेंट होते हैं। तो आपको ये भी रिसर्च करनी चाहिए कि किसका करिकुलम आपके मन का है, कौन सा आपको लगता है कि ये यूनिवर्सिटी एक अपडेटेड करिकुलम देती है। तो अब उसके लिए ऑफ कोर्स गूगल गुरु हैं हमारे पास, तो आप यूनिवर्सिटी रैंकिंग चेक करिए, कोर्स रैंकिंग्स चेक करिए और फिर शॉर्ट लिस्ट करिए, क्योंकि आपको मल्टीपल ऑप्शंस चाहिएंगे, क्योंकि ये कोई ज़रूरी नहीं है कि आप जिस यूनिवर्सिटी में अप्लाई करेंगे वहीं आपसे एडमिशन लेटर आ जाएगा। तो यस, 8-10 यूनिवर्सिटीज़ को शॉर्ट लिस्ट करिए अपने लिए अपने मन मुताबिक। तो once you have decided your program, your institution, so of course country तो डिसाइड हो ही गई, क्योंकि यूनिवर्सिटी अगर डिसाइड कर ली तो आपने वो कंट्रीज भी शॉर्ट लिस्ट कर ली। अब एप्लीकेशन प्रोसेसेस जो हैं दे डिफर डिपेंडिंग ऑन, क्योंकि अलग-अलग यूनिवर्सिटी के अलग-अलग एप्लीकेशन प्रोसेस होता है और कई बार कोर्सेज भी अलग-अलग टाइम पे शुरू होते हैं, तो आपको ये भी चेक करना पड़ेगा। हाँ, ये एक अच्छी बात है कि जैसे भारत में तो साल में एक ही बार एडमिशन होता है, लेकिन मोस्ट फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ में साल में 2 बार एडमिशन होता है, तो आप 6 महीने के गैप पे ट्राई कर सकते हैं। तो अब इसके बाद जब हम स्टेप फोर की बात करते हैं तो ये हो गया कि हमारा जो हम स्टडी प्रोग्राम हम सिलेक्ट कर रहे हैं वो कितने साल का है, मतलब ड्यूरेशन ऑफ द कोर्स, ये बहुत मायने रखती है, क्योंकि इससे कई बार हम ये भी कहेंगे हमारा आपका खर्चा भी डिटरमिन होगा, जितना लंबा कोर्स उतना ज़्यादा खर्चा। तो कितना समय आपको लगेगा, उस डिग्री का लेवल क्या है, क्या आप एक अंडर ग्रैड के लिए जा रहे हैं, क्या एक मास्टर्स प्रोग्राम के लिए जा रहे हैं, या आप एक डॉक्टरेट प्रोग्राम के लिए जा रहे हैं। तो अलग-अलग देशों में कई बार अलग-अलग ये ड्यूरेशन होती है। तो अंडर ग्रैड प्रोग्राम की भी कुछ कंट्रीज़ में हमारे देश की तरह थ्री इयर्स होती है, तो कुछ में फोर इयर्स भी होती है। तो आपको इस बारे में भी पूरी रिसर्च कर लेनी चाहिए। अब at many universities across the world हम कहते हैं कि हम कुछ शॉर्ट टर्म कोर्सेज के लिए भी जा सकते हैं। तो वंस अगेन, और फिर कुछ यूनिवर्सिटी स्टूडेंट एक्सचेंज प्रोग्राम कि आपने एडमिशन तो ले लिया भारत में किसी यूनिवर्सिटी में, लेकिन उस यूनिवर्सिटी का कोई स्टूडेंट एक्सचेंज प्रोग्राम है तो आप छः महीने या साल भर के लिए जा सकते हैं। कुछ ऐसी यूनिवर्सिटीज़ भारत में हैं जिन्होंने अब टाई अप कर लिया है फॉरेन यूनिवर्सिटीज़ से, तो उसमें आप ये मानिए अगर थ्री ईयर प्रोग्राम है तो दो साल आप भारत में पढ़े और एक साल आपको उसी उनका जो टाई अप जिस यूनिवर्सिटीज़ के था, था उन वहाँ पे आपको भेज दिया गया और आपकी डिग्री कंटिन्यू। तो आपको एक हाइब्रिड एक्सपीरियंस मिल जाता है। और ऑफ कोर्स अगर आप अपने देश में रह रहे हैं तो कुछ तो खर्चा कम होता ही, तो इन चीज़ों का हमें जो है ध्यान रखना चाहिए। देन स्टेप नंबर फाइव कि हमें कब अप्लाई करना शुरू करना चाहिए। अब देखा जाए तो जितनी जल्दी हो सके, क्योंकि यूनिवर्सिटीज़ में सीट्स लिमिटेड होती हैं और ऑब्वियसली वहाँ फर्स्ट कम फर्स्ट सर्व का सिस्टम चल रहा है। तो अगर आप लेट हो जाएंगे तो हो सकता है आपकी एप्लीकेशन रिजेक्ट हो जाए, या वो आपको कहें कि भाई अगले प्रोग्राम के लिए या अगले सेशन के लिए आप अप्लाई करिएगा। तो इन सारी चीज़ों के लिए बेटर है कि आप वेल इन टाइम अप्लाई करें, जिससे कि आपको जब मल्टीपल यूनिवर्सिटीज़ से अगर मान लीजिए एक्सेप्टेंस मिल जाती है तो आपको चूज़ करने का टाइम भी मिल जाए। और फिर आप जानते हैं कि भाई वीज़ा में भी समय लगता है, तो हर चीज़ के लिए समय चाहिए। तो जितनी जल्दी आप करेंगे उतनी जल्दी आपको जो है एक्सेप्टेंस आएगी और उतना ज़्यादा समय आपको प्रेपरेशन, फर्दर प्रिपरेशन के लिए मिल जाएगा। देन स्टेप नंबर सिक्स कि एंट्री रिक्वायरमेंट्स क्या होती हैं study abroad प्रोग्राम्स की। अब ये जो है अलग-अलग हम कह सकते हैं, वंस अगेन यूनिवर्सिटीज़ का अलग-अलग है। अगर आप जो है किसी इंग्लिश स्पीकिंग कोर्स के लिए जा रहे हैं तो आपको आईएल्स या टोफल देना पड़ सकता है। अगर आप, और ये अंडरग्रेड में है, अगर आप मास्टर्स के लिए या पोस्ट ग्रेजुएट के लिए जा रहे हैं तो हो सकता है आपको जीआरई देना पड़े। तो कुछ के अलग अलग फिर कुछ स्पेशलाइज्ड कोर्सेज होते हैं, जैसे अब आप मेडिसिन पढ़ने जा रहे हैं तो हो सकता है आपको एसएटी का एग्ज़ाम देना पड़े। तो आपको इन बातों का ध्यान रखना पड़ता है। Once again that needs to be research properly. और फिर इन एग्ज़ाम्स को देने के लिए, प्रिपरेशन के लिए भी तो आपको वक्त चाहिए। देन स्टेप नंबर सेवन कि आपको अपनी एप्लीकेशन के साथ क्या क्या डॉक्यूमेंट सबमिट करने पड़ते हैं। यस, देखिए, पहला तो पासपोर्ट, और आपको ये ध्यान रखना पड़ेगा कि वो पासपोर्ट ऐसा नहीं हो कि दो महीने में ही एक्सपायर हो रहा हो, तो उसकी जो है, तो इसलिए उसको समय रहते रिन्यू करा लीजिए, जिससे कि आपको कम से कम during the course of your study आपको किसी समस्या का सामना ना करना पड़े। देन आपको SOP, statement of purpose, इसके बारे में अगर आप डिटेल में जानना चाहते हैं तो हमने जो है पहले इसके ऊपर भी वीडियो बनाया है, और आप, मैं इस वीडियो में भी के नीचे भी उसका लिंक दे दूंगा जिसमें sop के बारे में मैंने डिटेल में बात की। देन आपका एक सीवी लगेगा, रिज्यूमे, जो आपके बारे में सब कुछ बताएगा। फिर आपके लेटर ऑफ रिकमेंडेशंस, जो आपको अपने पास्ट टीचर्स से, अपने प्रिंसिपल्स वगैरह से, जो भी आपके पास्ट में मेंटोर्स रहे हैं, आप उनसे वो चीज़ ले सकते हैं, और उसका एक फॉर्मेट होता है जिसको आप फॉलो करिए। देन ऑफ कोर्स आपके जितने भी डिग्रीज हैं आपने की हैं, टेंथ का रिज़ल्ट, ट्वेल्थ का रिज़ल्ट, अंडर ग्रैड के लिए जा रहे हैं तो मास्टर्स के लिए जा रहे हैं तो ग्रेजुएशन का रिज़ल्ट, वो सारी ट्रांसक्रिप्ट्स वहाँ पे मौजूद होनी चाहिए, आपको लगानी पड़ेंगी। देन जैसे मैंने कहा, अगर आपने जो भी एग्ज़ाम, अगर आईएल्स दिया है तो उसका स्कोर, जीआरई दिया है तो उसका स्कोर, मतलब जो भी आपने प्रिपरेशन के लिए एग्ज़ाम्स दिए थे उनके स्कोर्स की मार्कशीट जो है आपको वहाँ पे ऐड करनी पड़ेगी। तो ये आपके जो है मेन हो गए। फिर स्टेप नंबर एट की अगर हम बात करें तो क्या हमें लैंग्वेज लर्न करनी पड़ेगी? तो हाँ, अगर आप किसी इंग्लिश स्पीकिंग कंट्री में जा रहे हैं तो तो चलो नहीं है ज़रूरत। यहाँ तक कि अगर आप किसी यूरोपियन कंट्री में जा रहे हैं जैसे फ्रांस, इटली, स्वीडन, जर्मनी, अब हो सकता है इन कंट्रीज़ में आप इंग्लिश टॉट प्रोग्राम में जा रहे हो, लेकिन अगर इंग्लिश टॉट प्रोग्राम में भी जा रहे हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि आपको लोकल लैंग्वेज नहीं सीखने की ज़रूरत। बिल्कुल ज़रूरत है, क्योंकि आप हर समय तो यूनिवर्सिटी में नहीं रहेंगे, आपको वहाँ पे लोकल लोगों के साथ भी, आपको वहाँ पे ग्रोसरी स्टोर पे भी जाना पड़ेगा, आपको किसी शोरूम में जाना पड़ सकता है, आपको ट्रैवल करने की ज़रूरत पड़ सकती है। तो हर जगह आपको लोकल लैंग्वेज चाहिए। तो एटलीस्ट अगर आप इंग्लिश टॉट प्रोग्राम में जा रहे हैं तो आपको वर्किंग नॉलेज या basic understanding of the local language जिससे आप इंटरेक्ट कर सके लोगों के साथ, उतनी तो होनी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि आपका जीवन भी वो आसान कर देगी। Because it will help you in interacting with the local people in a better way, तो जिससे कि आपका जो वो Study Abroad एक्सपीरियंस है वो और अच्छा हो जाएगा। Then last step number nine कि अगर जब हमारे पास लेटर ऑफ एक्सेप्टेंस आ जाता है तो अब क्या? तो बिल्कुल कॉन्ग्रेचुलेशंस, आपको तो एडमिशन मिल गया, लेकिन उससे पहले आपको एक तरह से जब अपना सूटकेस पैक करेंगे तो उसमें क्या-क्या ले जाना है इसका बात का बहुत ध्यान रखिएगा, क्योंकि एयरलाइंस में ट्रैवल करते हुए वेइंग होती है, तो अननेसेसरी चीज़ें ले जाने की कोशिश मत करिए, ठीक है। Travel documents, your passport, your visa, क्योंकि एक बार क्योंकि वीज़ा के लिए अप्लाई करेंगे as soon as you will get the acceptance letter, उसके बाद ही आप वीज़ा के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो वो सारे डॉक्यूमेंट्स जो है, और पैनिक करने की ज़रूरत नहीं है। इसीलिए मैंने कहा टाइमली जब आप सब कुछ करेंगे तो आपके पास हर चीज़। और अंत में जब फिर मैं एक ब्रायन ट्रेसी की बात कहता हूँ, a clear vision backed by definite plans gives you a tremendous feeling of confidence and personal power. तो आगे बढ़िए, टेम्पलेट को यूज़ करिए, plan with confidence. I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। प्लीज़ सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए, हमें लिख के बताइए कि आप और क्या देखना चाहते हैं, या इसके बारे में भी अगर आपके कोई डाउट्स हैं तो please connect with us, will be very very helpful and happy to clear all your doubts. So, और पसंद आ रहा है तो फाइव स्टार रिव्यू भी दीजिए। तो और आप मेरे जो भी हमारे सोशल मीडिया लिंक्स हैं, मैंने पहले भी कहा था, आप कनेक्ट कर सकते हैं उनके through. And till then, cheers, God bless, keep inspiring, bye.